I am Avi Mittal and yours most welcome on Avi Mittal vlogs. आज हम बात करने वाले हैं galaxy m51 जो कि सितंबर में लॉन्च हुआ था, उसके अंदर कुछ प्रो फीचर्स है कैमरा के, जिससे आप better night shots, better infinity shots ले सकते हो। Long exposure shots, long delay shots, long capturing hold shots, मतलब आप हर टाइप का एक शॉट ले सकते हो। उन सभी सेटिंग्स को आपको यूज़ कैसे करना है मैं वो वो भी बताऊंगा इसके अंदर, और मैं आपको कुछ सैम्पल शॉट्स भी दिखाऊंगा कि मतलब क्या है कि मतलब मैंने जैसे कि आपने थंबनेल पे पढ़ा होगा और टाइटल में देख लिया होगा कि मैंने बिल्कुल नाइट शॉट को डे शॉट में चेंज कर दिया और सैटेलाइट तक की इमेज कैप्चर करने में कामयाब रहा है ये फ़ोन। अब आप मुझे ये कंफर्म करके बताइएगा कि ये सैटेलाइट ही है, ठीक है। जैसे कि मैं भी आपको दिखाऊंगा कि मेरा फ़ोन galaxy m51 ही है। आप देख सकते हो मेरा फ़ोन का मॉडल नंबर ये है और ये Avi Mittal Galaxy m51 phone दिखा रहा है। मैं आप सभी के साथ झूठ नहीं बोल रहा कि galaxy m51 phone के से मैंने सैटेलाइट का फ़ोटो कैप्चर किया। मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ कि कैसे और क्या पिक मैंने क्लिक किया है, तो उसी को देखने के लिए अभी मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो ये बात है 12 तारीख की, मतलब 12 ऑफ लास्ट मंथ इन 2021 कि मैंने एक नाइट शॉट लेने की ट्राई करी, मतलब एक infinity shot of night shot. तो आप देख सकते हो कि जैसे सिंपल स्काई, सिंपल स्काई की जो कि आपको बिल्कुल इस तरह से दिख रहा था कि मतलब आपको सिर्फ उसमें एक स्टार, जैसे कि ये स्टार है, आपको बस उसमें एक स्टार दिख रहा है। और उसी को जब मैंने इन्फिनिटी नाइट मोड में जाके कैप्चर किया तो मेरे को ऐसा शॉट आया। फिर मैंने इसकी सेटिंग चेंज करके इस फोटो को एडिट किया कि मतलब इसके सैचुरेशन को हाई किया, ब्राइटनेस को कम किया, कॉन्ट्रास्ट को बहुत ज़्यादा करके एक्सपोजर को बहुत कम किया, तो उससे मेरे को ये वाला शॉट मिला। इसमें आप देख सकते हो कि कितने सारे स्टार्स हमें साफ दिखाई दे रहे हैं। तो मुझे लगा कि यहाँ पे कुछ है। अगर आपके पास एक एमोलेड स्क्रीन है तो मैं कहता हूँ कि आप इस फोटो को देख पाएंगे। और मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप अपने फ़ोटो को देखने के लिए फ़ोन की ब्राइटनेस हाईएस्ट कीजिए, एमोलेड स्क्रीन का यूज़ कीजिए, तो ही आपको ये कैप ज़्यादा से ज़्यादा कैप्चर हो पाएगी। मैं मेरी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा ताकि आपको ये इमेज दिख पाए। तो देख सकते हो इसमें ये लाइट कलर की आई थी बहुत ज़्यादा। फिर मैंने इसको और एडिट किया और और एडिट किया। लास्ट शॉट जो मुझे मिलता है उसमें आप ये देख सकते हैं कि सैटेलाइट साफ दिख रही है। अगर ये सैटेलाइट ही है तो मुझे साफ दिख रही है, अगर ये कोई आकाश में उड़ती हुई चीज़ कोई और है तो मुझे वो भी दिख रही है। अगर कोई प्लेन है या कोई हेलीकॉप्टर का पार्ट है तो वो दिख रहा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे स्टार्स भी दिख रहे हैं। और एक इस पार्ट के बारे में आप मुझे इन्फॉर्म करना कमेंट सेक्शन में कि ये क्या हो सकता है, क्या ये सैटेलाइट का पार्ट हो सकता है या कुछ और। फिर मैंने थर्टी फर्स्ट को, थर्टी वन डेट को मैंने फिर से नाइट मोड्स कैप्चर करने के लिए दोबारा से रात को 9 बजे के बाद मैंने कोशिश की, तो मैंने ये शॉट कैप्चर किया। इसमें मुझे कुछ ज़्यादा क्लियर नहीं हुआ, तो मैंने इसकी जब एडिटिंग करी तो मुझे बस ऐसा सिंपल सा शॉट मिला। और जो ये वाला एरिया है, ये वाला एरिया कुछ एयर फॉग वगैरह के कारण बन चुका है, जो कि आप इग्नोर कर सकते हैं इस वीडियो के लिए। उसके बाद मैं आपको बताऊं तो मैंने ये वाला शॉट लिया, इसके अलग अलग सैंपल मैंने जो एडिटिंग करके बनाई, जिसके आप ये देख सकते हैं। और साफ़ करने पे और साफ़ करने पे धीरे धीरे इस तरह की फ़ोटोज़ बन रही थी। मुझे ये पार्ट के बारे में आप ज़रूर बताना कि ये एक स्टार सा क्लस्टर है या फिर क्या है। मुझे थर्टी फर्स्ट को वो सैटेलाइट नहीं देखने को मिली। लास्ट फ़ोटो के अंदर भी इसी पार्ट, जो ये वाला पार्ट था, इसके पास यहाँ पे सैटेलाइट होना चाहिए था, पर मुझे इसके इस फोटो में कोई भी सैटेलाइट नज़र नहीं आया। तो उसके बाद मैंने नाइट शॉट्स को और कंफर्म करने के लिए और बेहतरीन तरीके से ट्राई किया कि मतलब जैसे ये वाला शॉट है, ये वाला शॉट आप डिटेल्स में देख सकते हो कि मैंने थर्टी फर्स्ट को कैप्चर किया है नाइन बज के टेन पी एम पे। ये ये डेट कोड आप मैच कर सकते हो ताकि आपको कंफर्मेशन हो जाए। एटीन एम बी का ये शॉट था, क्योंकि मैंने सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल जो इसमें कैमरा है उसकी मदद से ये वाला शॉट लिया था। इसके अंदर सैमसंग ने वन बाई टेन सेकेंड का कैप्चर किया और I S O highest रखा सैमसंग ने खुद से, ठीक है। और फ्लैश मैंने एक्सपोज नहीं किया था। इसके अंदर मैंने मून का शॉट लिया था, मेरे को मून का फ़ोटो क्लिक करना था कि ये मून है, ठीक है। फिर मैंने इसको जब बेटर सेटिंग पे जाके कैप्चर किया तो आप देख सकते हैं कि जैसे DSLR से आप हम कैप्चर करते हैं वैसा शॉट मिला। ये भी आप डिटेल्स में जाके देख सकते हैं कि ये नाइन इलेवन है, जो कि सिर्फ एक मिनट बाद का शॉट है, जो कि पिछले फ़ोटो के अंदर मैं आपको दिखाऊं तो वो फ़ोटो नाइन टेन का है। ओके, अब आप देख सकते हैं कि क्या हम ऐसा कर सकते हैं। फिर मैंने इसको कैप्चर और देखने के लिए मैंने स्काई शॉट लिया, ओनली ऑन ओनली स्काई का शॉट लिया, तो उसमें ये क्लाउड्स दिख रहे हैं और आपको लग रहा होगा कि ये खुशी धूप के एरिया का सीन है, पर नहीं। आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं, ये उसके एक घंटे बाद का लिया हुआ शॉट है, जो कि सिर्फ और सिर्फ मेरी सेटिंग्स पे मैंने कैप्चर किया था। ओके, इस तरह के शॉट आप कैसे ले सकते हैं मैं आपको बताऊंगा। इसके अंदर आप देख सकते हैं स्टार्स हमें विजिबल हो रहे हैं, हमें स्टार्स विजिबल हो रहे हैं, पर साथ के अंदर स्काई इतना क्लियर आया है कि हमें लगता है कि ये कोई डे शॉट है, पर ये डे शॉट नहीं था। आपको मैं दिखाऊं कि इस, ये, ये मेरा फेस आ गया इसके अंदर, और ये, ये देखिए कि मतलब वॉल का कलर भी प्रॉपर मेंशन हो रहा है only and only by stars light. और ये शॉट, ये शॉट मैंने सैचुरेशन को हाई करके और कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा कम करके लिया था, तो ये वाला शॉट आया। ओके, उसके बाद मैं आपको शॉट दिखाऊं कि ये वाला जो शॉट है, ये वाला शॉट, इस शॉट की अगर आपको मैं एक बार दिखाऊं कि ये मून था जो कि बादलों के पीछे ढक चुका था और नीचे बिल्डिंगें दिख रही है आपको थोड़ी बहुत। और ये शॉट कितने का है, टेन टेन का, थर्टी फर्स्ट डेट को, ठीक है, जिसकी आप डेट कोड देख सकते हैं, सारी सेटिंग देख सकते हैं। इसके अंदर सेटिंग्स क्या है, one by ten, thirty two hundred, five point two three M M, okay, and no flash fired is also mentioned here. फिर मैंने सैमसंग का जो ऑफिशियल नाइट मोड जो कैमरा में गिवन है, मैंने वो ट्राई किया। आप देख सकते हैं कि इस फोटो से ये वाला फोटो कुछ ज़्यादा क्लियर है।
पर कुछ ही क्लियर मैं कहूँगा, क्योंकि इस फोटो में यहाँ पे आप देखिए ब्लैक सीन है, पर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे थोड़ी बहुत विजिबिलिटी इंक्रीज हो चुकी है। परंतु जब मैंने इसी शॉट को, ये शॉट भी आप देख सकते हैं कि जैसे कि मैंने टेन, टेन पे लिया है, मतलब जस्ट उसके बाद वो फोटो क्लिक करते ही मैंने ये वाला फोटो क्लिक किया है, इसके अंदर वन टेन की जगह वन बाई एट हो चुका है। पर सैमसंग हमें फैसिलिटी देता है m51 फ़ोन के अंदर है कि हम इस सेटिंग को चेंज कर सकते हैं इन प्रो मोड। तो मैंने वही किया और मैंने इसको टेन सेकंड्स के लिए डिले किया। टेन सेकंड्स पे डिले करने के बाद मुझे ये वाला शॉट मिलता है, जो कि आप कंफर्म मुझे कमेंट करके ये कहेंगे कि आप मुझे उल्लू बना रहे हो और ये किसी धूप का सीन है और ये सुबह अर्ली मॉर्निंग का फिर धूप निकलने के बाद कैप्चर किया हुआ फोटो है। पर दोस्तों नहीं, ये उसी समय रात को कैप्चर किया हुआ सीन है, दस बज के छः पी एम पे। उससे पहले मैंने ये कैप्चर किया, बाद में मैंने वो कैप्चर किया है आपको दिखाने के लिए थर्टी फर्स्ट डेट को। ये आप डेट कोड मैच कर सकते हो, four point four two M B की फोटो है। देखिए टेन सेकेंड्स का कैप्चर है और आई एस ओ हाईएस्ट पे रखा गया है और ये साफ मेंशन है कि no flash was fired. Okay, तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि आप ये सेटिंग्स को यूज़ कैसे कर सकते हो, इन इस तरह के आप पोर्ट्रेट शॉट्स ले कैसे सकते हो। मैं सैटेलाइट फिर से आपको दिखा देता हूँ कि ये जो सैटेलाइट है, जो ये वाला एरिया है, ये सैटेलाइट ही है। अगर मुझे सैटेलाइट लग रहा है, आपको कुछ और लग रहा है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये क्या है। ओके, तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि आप इस तरह के शॉट्स किस तरह से ले सकते हैं। ओके, तो आपको पहले क्या करना है, कैमरा में एंटर होना है। कैमरा को आपने खोल लिया, कैमरा में आने के बाद आपको मोर पे क्लिक करना है। मोर पे आने के बाद आपको प्रो शॉट्स में जाना है। जैसे ही आप प्रो शॉट्स में आएंगे, किस में आएंगे, अब आप प्रो शॉट्स में आएंगे। प्रो शॉट्स के अंदर जै-, मैंने जैसे कि यहाँ पे ये मेरा माइक, माइक था, ये मेरा कोई रजिस्टर पड़ा है। मैं यहाँ पे सैमसंग के एम फिफ्टी फ़ोन का, m51 फ़ोन का जो बॉक्स था, मैं इसे रख लेता हूँ। ठीक है, आप देख सकते हैं मेरे पास galaxy m51 ही है, उसका मैंने आपको बॉक्स दिखा दिया है। अब आपको क्या करना है, जो ये वाला ऑप्शन है, जो ये वाला ऑप्शन है ना, ये वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन ये था कि आप कितने सेकंड्स के लिए एक शॉट को होल्ड करना चाहते हो। ये वाला ऑप्शन था कि आप आईएसओ की कितना सेंसिटिविटी चाहते हो इमेज के अंदर। ये वाला ऑप्शन एक्सपोजर के लिए है, ये फोकस के लिए है, ये वाइट बैलेंस के लिए है, और ये आपकी सारी फोटो की सेटिंग्स, फोटो की सेटिंग्स मतलब tint, contrast, saturation, highlight, shadow, इन चीज़ों को मेंशन कराने के लिए था। जैसे कि मैंने अभी इसको ऑटो पे कर रखा है, तो सैमसंग जैसे ही मैं ऑटो फोकस के लिए करता हूँ, ये देखिए आप इसको एडजस्ट करता है। ठीक है, जैसे ही मैं कोई वेल लिट एरिया की तरफ इसको एक्सपोज करूँगा तो ये कम ज़्यादा हो जाएगा। ये इस तरह आप इसको कम कर सकते हो ताकि लाइट कैमरा में बहुत कम एंटर हो, जो कि सिर्फ फीचर DSLR के अंदर ज़्यादा देखने को मिलता था। मैंने इसको 10 सेकंड तक किया तो अब ये देख सकते हैं कि इसमें कितनी ज़्यादा ब्राइट लाइट एंटर हो रही है, क्योंकि मेरे रूम में इस वक्त दो एलईडी लाइट्स ऑन है सिर्फ। और अगर मैं आईएसओ को 3200 कर दूंगा तो ये इतना लिट हो जाएगा कि हमें कुछ देखने को समझ भी नहीं आ रहा। इसे आप इतना कम भी कर सकते हो, 50 पर मैंने ला दिया 10 सेकंड की बजाय। अगर आप इसे वन बाय कुछ मतलब अगर आप 1 सेकंड पे कैप्चर करते हो तो मैं आपको दिखाऊं कि आपने इसको 1 सेकंड लगेगा कैप्चर होने में, और देखिए कितना लिट शॉट आया है, मतलब बहुत ज़्यादा ब्राइट शॉट आएगा। ब्राइट शॉट के बाद अगर आप थोड़ा सा इसको 4 कर लेते हो मान लीजिए, तो और आपने आईएसओ कर लिया 100, तो आप देखना कितना ब्राइट शॉट ये आएगा कि मतलब इतनी ज़्यादा लाइट एंटर हो जाएगी इसके अंदर। ये देखिए अगर 4 सेकंड पे इतनी ज़्यादा लाइट एंटर हो रही है तो 10 सेकंड पे सोचिए कितनी ज़्यादा लाइट एंटर होगी, बट फ्लैश फायर्ड नहीं होगा। जैसे कि आप सेटिंग में देख सकते हो ये 4 सेकंड का था पर और आईएसओ 100 था और नो फ्लैश फायर्ड है। उसी प्रकार जैसे ये वाला फोटो मैंने आपको खींच के दिखाया, ये 1 सेकंड पे था, आईएसओ मैंने 50 सेट किया था। आपके सामने मैंने सैंपल शॉट्स लिए हैं, तो इससे आपको क्लियर हो सकता है कि मतलब यार सैमसंग ने काफ़ी ज़बरदस्त फीचर दिया है। और ये लॉन्ग शॉट्स लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले ट्राइपॉड आपको चाहिएगा। ट्राइपॉड नहीं तो आप ऐसा कोई सॉफ्ट एक क्लॉथ दीवार पे रख के उसी ऊपर आपका, आपका फ़ोन रख दीजिएगा। 10 सेकंड पे हाईएस्ट कर दे देना इसको ऐसे, आईएसओ को आप हाईएस्ट कर लेना। उसके बाद आप फ़ोन को रख दोगे, रखने के बाद क्लिक कर देना। 10 सेकंड तक फ़ोन को हिलने नहीं देना। अगर फ़ोन हिलेगा तो आपका शॉट अच्छा नहीं आएगा, ब्लरी शॉट आएगा। ओके, वाइट बैलेंस को आप कैसे कम ज़्यादा कर सकते, मैं इसको दोबारा से ऑटो पे एक बार सेट कर देता हूँ। उसके बाद आप वाइट बैलेंस को सेट कर सकते हो कि डे इफेक्ट चाहिए हमें, फ्लोरोसेंस इफेक्ट चाहिए, कौन सा इफेक्ट चाहिए। बाकी आप कॉन्ट्रास्ट वगैरह आप अपने हिसाब से फोटो के अंदर ही सेट कर सकते हो। इसे हम मैनुअल मोड भी कह सकते हैं। और वैसे सैमसंग ने काफ़ी अच्छा ज़बरदस्त कैमरा दिया है, जिसके अंदर हमें मैक्रो देखने को मिलता है, फूड देखने को मिलता है, सुपर स्लो मोशन तक देखने को मिलता है, लाइव फोकस, हाइपर लैप्स। और जो नाइट हाइपर लैप्स है, अगर आप उसको शूट करने के बाद कभी सेटिंग्स में जाके अगर आप उसकी सारी डिटेल्स निकालेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो लॉन्ग डिलेड ऑफ शॉट्स था। जो DSLR में दिखाते हैं कि आपको एक एलईडी लाइट को स्पिन करा के उसका एक प्रॉपरली विजुअल सर्कल बन जाता है, जैसे कि डॉक्टर स्ट्रेंज का इफेक्ट था, वैसा जो इफेक्ट आ जाता है वो इफेक्ट भी आप क्रिएट कर सकते हैं वाया आ स्पार्कलिंग फुलझड़ी, मतलब जो हमारे पास होती है अब दिवाली वाली। आप इसको लॉन्ग एक्सपोजर सेट कर लेना, आईएसओ मिनिमम कर लेना, उसके बाद उसको आप 50 पे सेट कर लेना। 50 पे सेट करने के बाद आप जो टाइमिंग थी उसको आप 2 और 4 सेकंड्स पे सेट कर लेना, और फुलझड़ी को जब आप स्पिन करोगे तो वो हर जगह से वो शॉट कैप्चर हो जाएगा और वो सिंगल शॉट बन जाता है, सिंगल स्टेबल शॉट। तो मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ कि ये देखिए, ये सिंपल शॉट था, ये नाइट शॉट था, पर ये 10 सेकंड के ऊपर एक्सपोजर शॉट था। ये देखिए यहाँ पे मून है, और मून अपने को सन की तरह एक्ट कर रहा है क्योंकि मून की लाइट उसने काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर दी है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करके अपने व्यूज़ बताएं कि मैंने वीडियो अच्छ-, अच्छी लगी या नहीं। और आपके पास भी M51 फ़ोन है तो ज़रूर आप इस इनको कोशिश कीजिएगा इस तरह के आप शॉर्ट्स ले सकें। और मैं इन सभी शॉर्ट्स को गूगल ड्राइव पे अपलोड करके उसका एक लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से जाके अपने कंप्यूटर में या फिर कोई अच्छी स्क्रीन वाले फ़ोन में लगा के देख सकते हैं कि मैं झूठ नहीं बोल रहा था, इसमें सैटेलाइट जैसा कुछ दिख रहा है। ओके, तो thank you दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.